हेलो एवरीवन हमारी तीन ऐप है। Bhushan Science प्लस पहली ऐप जिसमें हम Medical Pharmacy और Nursing के video lecture study material provide करते हैं। दूसरी हमारी ऐप है Bhushan Science NEET जिसमें हम NEET related video lectures live classes और Study Material प्रोवाइड करते हैं। और तीसरी हमारी ऐप है Bhushan Science एग्ज़ाम जिसमें हम वेरियस एग्जाम्स की टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करते हैं including your pharmacy nursing medical government non government each and every exam thank you.
परिचय।
क्या तुम जानती हो मेरे पिता मधुमेह से पीड़ित हैं? ओह, क्या तुम्हारे दादाजी को भी मधुमेह था? मैं नहीं जानती, पर तुम ये क्यों पूछ रही हो? मैं ये जानना चाहती हूँ कि कहीं तुम्हारे पिता को ये रोग उनके माता-पिता से वंशागत रूप से तो नहीं मिला? किसी को वंशागत रूप से रोग कैसे मिल सकता है? माता-पिता से उनके बच्चों में आनुवंशिक तत्व के स्थानांतरित होने से वंशागत रोग हो सकते हैं। आओ मैं तुम्हें विस्तार से बताऊँ।
उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। आनुवंशिक तत्व के रूप में DNA की खोज को समझना। पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला DNA तथा आरएनए की संरचना को समझना। केंद्रीय सिद्धांत यानी सेंट्रल डॉगमा की पहचान करना। केंद्रक में DNA की पैकेजिंग को समझना। ग्रिफिथ के रूपांतरण सिद्धांत को समझना। हर्षी एवं चेस के प्रयोग को समझना और DNA तथा आरएनए के बीच अंतरों को पहचानना। DNA की आनुवंशिक तत्व के रूप में पहचान। सन अठारह में Friedrich Meischer ने केंद्रक में DNA की एक अम्लीय पदार्थ के रूप में पहचान की तथा इसे केंद्रकिन यानी न्यूक्लिन का नाम दिया। मॉरिस विल्किंस एवं रोसालिंड फ्रैंकलिन ने एक्सरे द्वारा DNA की क्रिस्टलोग्राफिक छवि प्रस्तुत की। एरविन चारगाफ ने बताया कि द्विरज्जुक DNA में एडेनिन व थाइमीन तथा ग्वानिन व साइटोसिन के बीच अनुपात स्थिर व एक के बराबर होता है। इन तर्कों का उपयोग कर सन उन्नीस सौ तिरपन में जेम्स Watson और फ्रांसिस क्रिक ने DNA की द्विकुंडलित संरचना निर्धारित की। पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला। नाइट्रोजनी क्षार। नाइट्रोजनस क्षार के दो प्रकार होते हैं। एक, प्यूरिन, एडेनिन तथा ग्वानिन। दो, पिरिमिडीन, आरएनए में साइटोसिन तथा यूरासिल या DNA में थाइमीन।
पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला। एक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में राइबोज शर्करा के एक मुक्त सिरे पर phosphate मोइटी होता है। इसे पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का पाँच डैश सिरा कहते हैं। राइबोज शर्करा के दूसरे स्वतंत्र सिरे पर हाइड्रोक्सिल समूह होता है। इसे पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का तीन डैश सिरा कहते हैं। DNA की संरचना। DNA दो न्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है, जिसका आधार शर्करा phosphate का बना होता है। दो बहुलक प्रति समानांतर चलते हैं। एक बहुलक की ध्रुवता पाँच डैश से तीन डैश होती है, जबकि दूसरे बहुलक की ध्रुवता तीन डैश से पाँच डैश होती है। दोनों बहुलकों में पूरक आधार युग्मन होता है, जहाँ क्षारक युग्म हाइड्रोजन बंधों से बंधे होते हैं। दोनों श्रृंखलाएँ दक्षिणावर्ती ढंग से राइट हैंडेड फ़ैशन कुंडलित होती हैं। एक कुंडली में प्रत्येक 0.34 नैनोमीटर के बाद क्षारक युग्म होते हैं और प्रत्येक 3.4 नैनोमीटर के बाद कुंडली घूम जाती है। प्रत्येक घुमाव में लगभग 10 क्षारक युग्म होते हैं। दुई कुंडली में एक क्षारक युग्म दूसरे क्षारक युग्म पर स्थित होता है। मूल सिद्धांत, सेंट्रल डोगमा। मूल सिद्धांत का अर्थ निम्नलिखित ढंग से आनुवंशिक संकेत का प्रवाह है। DNA, आरएनए, प्रोटीन और इस सिद्धांत का प्रतिपादन फ्रांसिस क्रिक ने किया। प्राक केंद्रकों यानी प्रोकार्योट में DNA कुंडली संवेष्टन। एक प्रारूपी स्तनधारी कोशिका में DNA दुई कुंडली की लंबाई 2.2 मीटर होती है। एक छोटे से केंद्रक में इसका समावेश कैसे होता है? एक प्राक केंद्र की कोशिका में DNA. प्राक केंद्रकों में DNA विशाल पाशों में संगठित होता है, जिसे प्रोटीनों में स्थित केंद्रकाभ यानी न्यूक्लियोइड थामे रहते हैं।
ससीम केंद्रकों यानी यूकैरियोट्स में DNA कुंडली का संवेष्टन। ससीम केंद्रकी में हिस्टोन्स संगठित होते हैं, जिससे आठ हिस्टोन अणुओं की एक इकाई का निर्माण होता है, जिसे हिस्टोन अष्टक कहते हैं। DNA ऋणात्मक रूप से आवेष्टित अष्टक से लिपटा होता है, जिससे केंद्रिकाभ यानी न्यूक्लियोजोम का निर्माण होता है। आवर्ती केंद्रिकाभ न्यूक्लियोजोम केंद्रक में धागानुमा संरचनाओं का निर्माण करते हैं, जिन्हें एक के बाद एक मिलते हैं, उसे क्रोमेटिन कहते हैं। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में केंद्रिकाभ न्यूक्लियोजोम धागे पर मनके जैसे दिखाई देते हैं। क्रोमेटिन संवेष्टित होता है, जिससे क्रोमेटिन तंतुओं का निर्माण होता है। मध्यावस्था में क्रोमेटिन तंतु संघनित होते हैं, जिससे गुणसूत्रों का निर्माण होता है। इस संघनन के लिए हिस्टोन मुक्त गुणसूत्रीय प्रोटीनों की आवश्यकता होती है। ग्रिफिथ का रूपांतरण सिद्धांत। DNA की आनुवंशिक भूमिका की खोज 1928 में फ्रेडरिक ग्रिफिथ के शोध से आरंभ हुई। फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनियाई के दो प्रभेदों, रोगजनक और गैर रोगजनक पर कार्य किया। ग्रिफिथ ने जब रोगजनक एस प्रभेद के ऊष्मा से मृत अवशेषों को गैर रोगजनक आर प्रभेद की जीवित कोशिकाओं से मिलाया तो देखा कि इनमें से कुछ कोशिकाएँ रोगजनक हो गईं। ग्रिफिथ ने इस चमत्कार को रूपांतरण का नाम दिया। रूपांतरण सिद्धांत के जैव रासायनिक लक्षण, वर्णन। कॉलिन मैक्लियोड व मैकलीन मैकार्टी ने ग्रिफिथ के रूपांतरण सिद्धांत के जैव रासायनिक स्वरूप निर्धारण पर शोध किया। नीचे दिए शोध के अनुसार आप देख सकते हैं कि DNA आनुवंशिक पदार्थ है। हर्षे चेस प्रयोग। सन उन्नीस सौ बावन में अल्फ्रेड हर्षे और मार्था चेस ने अपने प्रयोगों से सिद्ध किया कि DNA टी दो नामक जीवाणु भोजी फाज का आनुवंशिक तत्व है। उन्होंने कुछ विषाणु रेडियोधर्मी फास्फोरस रेडियोधर्मी DNA उत्पादक से युक्त एक साधन पर और कुछ अन्य रेडियोधर्मी गंधक यानी रेडियोधर्मी प्रोटीन उत्पादक युक्त साधन पर उगाए।
रेडियोधर्मी विभोजियों को ई कोलाई जीवाणु से चिपक जाने दिया गया। पाया गया कि रेडियोधर्मी DNA से युक्त विषाणु से संक्रमित जीवाणु रेडियोधर्मी थे, जबकि रेडियोधर्मी प्रोटीन से संक्रमित विषाणु में DNA नहीं था। इससे स्पष्ट होता है कि विषाणु से जीवाणु का प्रेषित तत्व DNA था। आनुवंशिक तत्व के गुण। एक आनुवंशिक रूप में कार्य करने हेतु एक अणु का निम्नलिखित मानकों को पूरा करना आवश्यक है। उसे प्रतिकृति बनानी चाहिए। उसे रासायनिक और संरचनात्मक स्तर पर स्थिर होना चाहिए। उसमें उत्परिवर्तन की संभावना होनी चाहिए। उसमें स्वयं को मेंडलीय लक्षणों के रूप में प्रकट करने की क्षमता होनी चाहिए। आरएनए। आरएनए पहला आनुवंशिक पदार्थ था। जीवन की आवश्यक प्रक्रियाओं एवं प्रोटीन संश्लेषण तंत्र का विकास आरएनए से हुआ। आरएनए आनुवंशिक तत्व के साथ साथ एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य कर सकता है। एक उत्प्रेरक के रूप में आरएनए प्रतिक्रियाशील और अस्थायी था। इस तरह आरएनए के रासायनिक रूपांतरण से एक स्थायी आनुवंशिक तत्व के रूप में DNA का विकास हुआ। कौन सा आनुवंशिक तत्व बेहतर है, आरएनए या DNA? आरएनए और DNA के कुछ लक्षण हैं। इस तरह आरएनए आनुवंशिक संदेश के संचरण के लिए बेहतर है, किंतु अपेक्षाकृत अधिक स्थिर होने के कारण DNA आनुवंशिक संदेश के भंडारण हेतु बेहतर है। क्या आप जानते हैं? पूर्व निर्मित DNA, DNA बहुलक तथा चारों डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइडों की थोड़ी सी मात्रा से DNA का संश्लेषण किया जा सकता है। इससे DNA बहुलक के शुद्धिकरण के साथ साथ जैविक रूप से सक्रिय DNA उत्पादन में सहायता मिलती है।
सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। DNA आनुवंशिक संदेश का संग्रह करता है। आरएनए अधिकांशतः आनुवंशिक संदेश के अंतरण और अभिव्यक्ति में सहायता करता है। DNA रासायनिक एवं संरचनात्मक रूप से अधिक स्थिर होने के कारण एक बेहतर आनुवंशिक तत्व है। DNA दो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं से बना होता है। DNA कुंडली के क्षारक युग्म आपस में हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़े होते हैं। DNA कुंडली में पूरक आधार युग्मन होता है। फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने प्रयोगों के आधार पर रूपांतरण सिद्धांत का हल निकाला।